नमस्कार मैं ललीता सेनी नवेर स्वाइमा आपका स्वागत करती हूं और आज बनाएंगे मौपली की स्पेशल रेसिपी जो गुजराज साइड में मिलती हैं जो अपन मार्केट से लेके आते हैं वो टेस्टी वाली मौपली एकदम मार्केट इस्टैल में बनाएंगे जो हम हमारे बस के अंदर ट्रेंद के अंदर सपर में मौपली मिलती हैं वह गुजराज साइड से आती है वह मौपली गर्पे बनाएंगे और यह डबल भाव में आती है और गर पे एकदम गर एतनी आसानी चीव बनाएंगे मुखली देखिए आप कितनी प्यारी मुखली है और आप शोटी साइज की मुखली भी ले सकते हो और मीडियम साइज की देशकते हो यह देखिए मेरी कितनी प्यारी मुखली है ऐसी मुखली भी आप ले सकते हो मार्केटी स्टाइल में बना के आपको मुखली दिखाऊंगी जो मिन्टों में बन जाने वाली मुखली अभी इसे देखें आप मैं एक तपेली ले रेती हूँ तपेली को गेस पे रखके इसे पानी गरम कर लेती हूँ पानी गरम होने पे मुपली को इसके अंदर एड़ कर दूंगी अब इसे उबलने देती हूं दो चार मिनिट के लिए अब मैं इसके अंदर एड़ कर देती हूं नमक दो चमच बरके अब इसे अची तरह से उबलने देती हूं डग के उबलते टाइम पे नमक एड़ करेंगे तो नमक इसके अंदर तक जाएगा मुपली के अंदर और मुपली खाने पे फीकी फीकी नहीं लगेगी अब डग के दो-चार मिन्टी से पकने दोंगी अज़ देखे मुपली उबल के तयार हो गई एकदम फूल के सारी मुपली उपर आ गई है उबल के बिल्गुल उबाल आ गया मुपली के अंदर हम इसे एक बाउल लेती हूं बाउल के उपर चंदने लगा के इसे चान लेती हूं मार्केटि स्टाइल में मुपली बनाने के लिए इसे उबालना जरूरी है देखें आप चंदने की साहिता से मैं पूरी मुपली को चान लेए एक सूती कपड़ा लेके और सूती कपड़े पर फेला दूंगी रूम टेमपरेचर पर सूखने देती हूं अब इसे सूखने देती हूं बिल्कुल फेला देती हूं अची तरह से और इसकी पानी की जो भी नम्मी है वह बिल्कुल कटम हो जानी जीए इतने देश में गेस पर पैन चड़ाके है और गेस को चालू करके एक आधी तोली नमक डारेड़ कर देती हूं इससे हैं मुपली के अंदर नमक में मुपली को शेकैंगे तो इसके अंदर रेत के कंड भी नहीं आएंगे और इतने टेश्टी गुजराती स्टाइल में मुपली बनके तयार होगी जो अपन खाते हैं ड्रेन वबस हमें सफर करते हैं जब मुपली मिलती है दुग निवाव में मिलती है वो तो अब घर पे बनाके आसाने से इसे ले जा सकते हो आप सफर के अंदर है अब मेरी मुपली सूप के तयार होगी अब मैं इसे एक प्लेट के अंदर निकाल लेती हूं बच्चे वो बड़े वो बहुत च्याव से खाएंगे और बच्चों की सबसे ज्यादा फसंद है मुपली और बच्चों को कभी भी कच्छी मुपली नहीं देना है कि नमक गरम हो गया था अब मुफली मुफली देखें आप चिलका उताने लग गया हमेशे एक चन्नी की साइट अशी चान लूँगी एकदम मुफली पक के तयार हो गई चन्नी की साइट अशी सभी को मैं चान लूँगी कि बहुत टेस्टी मुफली बनके तयार हुई है एक दम मार्केट इस्टाइल में मार्केट में मिलती हैं वैसे बनके तयार हुई है कि सभी मुफलियों को मैं चान लिए यह नमक बच गया इसे चान के रख दीजिए और अगली कुछी रेसिपी बनाओ जब काम में आ जाएगा वाव कितने अच्छी टेस्टी मार्केटी स्टाइल में चिल के उत्रेवी मुफली मिलती है आधी चिल के उत्रेवे आधी वैसे वैसे मुफली बनके तयार हो गई देखे कितने क्रिश्वी मुफली बनके तयार हो गई एकदम सौप्ट सौप्ट और इतने कुरकरी मुफली बनके तयार हो गई आप देख सकते हो मार्केटी स्टाइल में मुफली बनके तयार हो गई बच्चे हो बड़े हो बिल्कुल चा स्क्राइब किजिए दन्यान